Lord Krishna Naman Lord Krishna Naman to all of you my all sweet dear student प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का आज की ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। सबसे पहले तो आज हम अपने चैप्टर के बारे में आपको ओवरव्यू बताएँगे। आज हम आपको मेटल और नॉन मेटल चैप्टर पढ़ाने वाले हैं, धातुएँ और अधातुएँ। काफ़ी बार आपने ये चैप्टर पढ़ा है, आपने इसको सबसे पहले सिक्स में पढ़ा था, फिर सेवेंथ में भी पढ़ा है और अब ये एट्थ में भी है। मेटल और नॉन मेटल मेटल और नॉन मेटल आपको पता है कि हमने आपको 118 एलिमेंट्स के बारे में बताया था। हमने आपको बोला था कि आप पीरियडिक टेबल जब देखेंगे पी डॉट टेबल जो हमने आपको गूगल पे सर्च करने के लिए कहा था तो जब भी आप उस टेबल को देखेंगे तो उसमें 118 एलिमेंट्स होंगे। हर एलिमेंट्स का अपना जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो अलग अलग होगा। जैसे कि हम बात करें हाइड्रोजन में एक, हीलियम में दो, लिथियम में तीन, इस तरह से जितने भी आपके 118 एलिमेंट्स हैं और 118 एलिमेंट्स को आपको स्टडी करना है। अब अगर हम बात करें मेटल और नॉन मेटल की, मेटल और नॉन मेटल की बात करें तो उनकी अपनी अलग ग्रुप हैं, उनकी अलग, अपनी अलग सीरीज़ हैं, वो आपको याद करनी है। ठीक है स्टूडेंट, चलो धातुएँ होती क्या है? सबसे पहले तो यही क्वेश्चन बनता है कि व्हाट इज़ मेटल, मेटल होता क्या है? यानी कि ऐसे तत्व, हाइड्रोजन को छोड़ के, हाइड्रोजन छोड़ दो अभी, ठीक है, ऐसे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर, इलेक्ट्रॉन को रिलीज करके धनायन प्रदान करते हैं, धनायन पॉजिटिव आयन प्रदान करते हैं, धातु कहलाते हैं। क्या बताएँगे डेफिनेशन? ऐसे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर क्या करने वाले हैं? धनायन प्रदान करने वाले हैं, धनायन और ऋणायन। आपको पता है यदि आप इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो आप हैं इलेक्ट्रॉन डोनर, और यदि आप इलेक्ट्रॉन ले रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन रिसीवर हैं, ग्राही हिंदी में बोलेंगे। देने वाले को दाता बोलते हैं, क्या बोलते हैं? दाता, और लेने वाले को ग्राही कहते हैं। तो हमेशा धातुएँ कैसी होती हैं? धातुएँ इलेक्ट्रॉन को त्याग कर, यानी कि जब इलेक्ट्रॉन त्यागती हैं, दूसरे को देती हैं, तो अपने आप पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। यदि मेरा स्टूडेंट किसी को भी दस रुपये दे रहा है, मेरे स्टूडेंट के पास कुछ नहीं है, लेकिन वैल्यू मेरे स्टूडेंट की ज़्यादा है, बल ना कि लेने वाले की। अब आप कहोगे मास्टर साहब एक बात बताओ सर, हमने तो दस रुपये दे दिए, मेरे पास तो है ही नहीं, दूसरे पे पहुंच गए। नहीं, आपने दस रुपए दिए हैं, वैल्यू आपकी ज़्यादा है, आप कौन हो गए? डोनर हो गए। और जिसने लिया है वो ग्राही यानी कि रिसीवर हो गया। रिसीवर हमेशा छोटा होता है, दाता हमेशा बड़ा होता है। दाता कैसा होता है? बड़ा होता है। बात समझ में आ रही है? बोलते हैं ना धनी, जो देता है धनी होता है, और जो लेता है वो ऋणी होता है। क्या होता है? ऋणी होता है। ठीक है। धातुएँ चमकदार होती हैं, आप जानते हैं धातुएँ कैसी होती हैं? चमकदार होती हैं। ठीक है, शाइनिंग पाई जाती है धातुओं में। आघात वर्धनीय यानी कि मैलिएबल होती हैं, पीटने पर फैलती हैं, और तन्य होती हैं, है ना, डक्टाइल होती हैं। पृथ्वी की अगर भूपर्पटी यानी कि पृथ्वी की लेयर की अगर हम बात करें तो धातुओं का मुख्य स्रोत भूपर्पटी में मिलने वाले धातुओं में एल्यूमिनियम सात परसेंट होती है। पृथ्वी की अगर हम बात करें तो पृथ्वी की भूपर्पटी सबसे ऊपर जो है, देखो क्रस्ट सबसे ऊपर लेयर होती है, बीच की लेयर होती है मेंटल, और सबसे सेंटर में होती है कोर। हम भूपर्पटी की बात कर रहे हैं, हम क्रस्ट की बात कर रहे हैं, तो क्रस्ट में सेवन परसेंट एल्यूमिनियम पाई जाती है, चार परसेंट लोहा पाया जाता है। क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है, ठीक है, और तीन परसेंट कैल्शियम पाया जाता है। क्रमशः प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान। आपसे कोई पूछे तो बताओ, आ, सबसे ज़्यादा भूपर्पटी पे क्या पाया जाता है, यानी कि आपकी क्रस्ट पे क्या पाया जाएगा? आप कहेंगे, आप क्या कहने वाले हैं? एल्यूमिनियम। सेकेंड नंबर पे आयरन, तीसरे नंबर पे कैल्शियम। ठीक है, चलो अगर हम इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें, ठीक है, तो धातुएँ तन्य होती हैं। वह गुण जो धातुओं को पतले तारों में खींच सकता है, डक्टिलिटी बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डक्टाइल। धातुएँ यानी कि मेटल डक्टाइल होते हैं। तो आप इन्हें पतले तारों में, कितना भी महीन पतला तार हो, आप इसे खींच सकते हैं। एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबा महीन तार खींचा जा सकता है। केवल एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबा पतला तार आप खींच सकते हैं। ठीक है, चलो। मैलिएबल होती हैं, आघात वर्धनीय होती हैं, यानी कि मैलिएबल का मतलब हो गया जब आप इस पे हमरिंग करते हैं, हथौड़ा चलाते हैं, फैलती हैं, है ना, ठीक है। यानी कि मेटल्स की वह प्रॉपर्टी जो उन्हें पीटे जाने पर, है ना, बिना तोड़े पतली चादर में, यानी कि पतली सी लेयर में कन्वर्ट हो जाती हैं, और इस क्षमता को मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैलिएबिलिटी कहते हैं। क्या कहते हैं? मैलिएबिलिटी, यानी कि मेटल्स मैलिएबल होते हैं। ठीक है, धातुओं का एक और प्रॉपर्टी है, <clears throat> सोना या चांदी सबसे अधिक मैलिएबल होते हैं। आपसे पूछ सकता है कंपटीशन की भी देखो सबसे पहले तो आपको ओवरव्यू देना है, तो ओवरव्यू में आपका एक तरह से कंपटीशन ही होता है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सबसे ज़्यादा मैलिएबल कौन से मेटल होते हैं? तो आप बताएंगे सोना और चांदी। सोना और चांदी सबसे ज़्यादा मैलिएबल होते हैं। धातुएं हीट की अच्छी कंडक्टर होती हैं, मेटल हीट के अच्छे कंडक्टर होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के भी होते हैं, हीट के भी अच्छे कंडक्टर होते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, धातुएं सरलता से ऊष्मा को यानी कि हीट को अपने में से कंडक्ट होने देती हैं। मेटल्स हीट को एक एंड से दूसरे एंड तक कंडक्ट करती हैं। मेटल्स एक एंड से दूसरे एंड तक हीट को क्या करती हैं? कंडक्ट करती हैं। चांदी सबसे अच्छी कंडक्टर है, चांदी सबसे अच्छी कंडक्टर है। अगर हीट के चालन को क्या कहते हैं? ऊष्मीय चालकता कहते हैं, ऊष्मीय चालकता। इलेक्ट्रिसिटी की भी अच्छी कंडक्टर होती हैं, मेटल्स इलेक्ट्रिसिटी के भी अच्छे कंडक्टर होते हैं और अपने में से इलेक्ट्रिक करंट को प्रभावित होने देते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, एक क्वेश्चन है आपसे। एक मोटा सा रॉड है हमारे पास, मान लिया आपकी जो तार ये करंट आ रहा है, ये मोटे से अगर हम बाहर में एक बहुत मोटा सा अगर एक सरिया मान लो, लभिया मान लो, इस तरह से हो, और मैं आपसे ये पूछूं कि बताओ अगर हमने इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो इलेक्ट्रिक करंट यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड सबसे ज़्यादा जनरेट कहाँ होगा, उस सरिया के सेंटर में या सबसे ऊपरी लेयर में? मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको बताना है ये क्वेश्चन, यानी कि करंट कहाँ होगा, इलेक्ट्रिक करंट सरिया के ऊपरी भाग पर होगा या उसके सेंटर पर होगा? मेरे प्यारे विद्यार्थियों को ये आंसर देना है। ये आंसर आईआईटी के क्वेश्चन में पूछा गया था। तो आप जानते हैं कि हमेशा इलेक्ट्रिसिटी आउटर लेयर पर इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं, प्रभावित होते हैं। इलेक्ट्रॉन जो प्रवाहित होते हैं वो कहाँ होते हैं? सबसे ऊपर की तरफ होते हैं। सेंटर की अगर बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा हो जाता है? शून्य हो जाता है। ठीक है, चलो, चांदी इलेक्ट्रिक की सबसे अच्छी कंडक्टर है। सोना, एल्यूमिनियम और टंगस्टन के बाद विद्युत के अच्छे चालकों में कॉपर का स्थान आता है। यानी कि चांदी सबसे अच्छी चालक है। अब चांदी के तार तो बनाएंगे नहीं भैया, है ना, बहुत महंगे हो जाएंगे। सोना, एल्यूमिनियम और टंगस्टन के बाद इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे चालक का कौन सा नंबर आता है? कॉपर का नंबर आता है। तार सोने के भी नहीं बना सकते हैं आप, टंगस्टन तो इतना महंगा है, बल्ब में ही डालने, बल्ब में ही वो तंतु लगाने में बहुत महंगा पड़ जाता है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सस्ते होने की वजह से हम कॉपर के तार, कॉपर का यूज करते हैं तारों को, यानी वायर में। ठीक है, मिनरल्स क्या होते हैं, खनिज क्या होते हैं?
धातु या इनके यौगिकों से युक्त वे प्राकृतिक पदार्थ जो पृथ्वी तल के नीचे पाए जाते हैं, पृथ्वी तल के नीचे पाए जाते हैं, अर्थ में पाए जाते हैं, खनिज कहलाते हैं, मिनरल्स कहलाते हैं, ठीक है। कुछ खनिजों में धातु की प्रतिशत मात्रा काफी अधिक रहती है, जबकि कुछ खनिजों में बहुत ही कम होती है। अतः सभी खनिजों का उपयोग धातु प्राप्त करने में नहीं होता है। सभी खनिजों का उपयोग धातु प्राप्त करने में नहीं होता है। अयस्क जानते हैं? अयस्क, ओर्स, वे खनिज जिन्हें, जिनमें धातुओं को आसानी से कम खर्च में प्राप्त किया जा सकता है। भाई जैसे लोहा निकालना, तो लोहे के अयस्क ही तो निकालोगे जमीन से, है ना। अतः सभी जो ओर्स हैं खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते। ध्यान रखना, हर खनिज को आप जमीन से नहीं निकाल सकते। अयस्क चार प्रकार के होते हैं, ऑक्साइड अयस्क, सल्फाइड अयस्क, कार्बोनेट अयस्क और हैलाइड अयस्क। एक बार फिर रिवाइड कर लो। ऑक्साइड अयस्क, दूसरा है सल्फाइड अयस्क, तीसरा है कार्बोनेट अयस्क, चौथा है हैलाइड अयस्क, ठीक है। चलो अब हम बात करेंगे धातु कर्म यानी कि मेटलर्जी के बारे में, है ना। धातु कर्म, मेटल्स को निकालने का भी प्रोसेस है, यानी कि अयस्कों को यानी कि ओर्स को धातुओं के निष्कासन के लिए, भाई ओर्स से क्या निकालेंगे, धातु निकालेंगे, मेल्ट करेंगे उसे, उसमें से धातु अलग कर लेंगे, जो कचरा है उसे बाहर निकाल देंगे, है ना। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया को कहते हैं metallurgy, M E T A double L U R G Y, metallurgy कहते हैं, ठीक है। चलो धातु कर्म के कौन-कौन से स्टेप हैं, तो प्राइमरी ट्रीटमेंट, सबसे पहले तो आपके पास जो अयस्क है उसमें से सबसे पहले तो बड़े-बड़े पत्थर वगैरह तो आप हाथ से ही उठा सकते हैं। तो हैंड पिकिंग पहला कौन सा हो गया, हैंड पिकिंग। दूसरा हो गया ग्रेविटी सेपरेशन मेथड, ग्रेविटी के द्वारा आप इन्हें अलग कर सकते हैं। तीसरा हो गया फैन प्लवन विधि यानी कि फ्रंट फ्लोटिंग प्रोसेस, ठीक है। चौथा हो गया मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड। पांचवा हो गया रोस्टिंग्स ऑफ कंसंट्रेटेड ओर यानी कि सांद्रित अयस्क का भर्जन करना। ये सब स्टेप है, बहुत सारे स्टेप है। ऐसे ही नहीं कोई बड़ी-बड़ी अयस्क की फैक्ट्रियां डाल सकता है। सर मैं तो बड़ी फैक्ट्री डालूंगा, कैसे डाल सकते हो बेटा? नहीं डाल सकते, इतने सारे प्रोसेस। ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, कर सकते हो यदि आपने आ, मतलब केमिस्ट्री में भी स्पेशली इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत अच्छे से मेहनत की। पहले तो आप नॉलेज लो, उसके बाद अपनी जो है कंपनियां वगैरह डाल सकते हो, ठीक है। कैल्सिनेशन ऑफ कंसंट्रेटेड अयस्क यानी कि सांद्रित अयस्क का निस्तापन करना। फिर अभी जो धातु अशुद्ध है उसका शोधन यानी कि रिफाइनिंग और प्यूरिफिकेशन ऑफ इम्प्योर मेटल्स। और इसके भी अलग अलग प्रोसेस हैं, जैसे कि आसवन विधि यानी कि डिस्टिलाइजेशन मेथड, फिर ऑक्सीकरण विधि यानी कि ऑक्सीडेशन मेथड, फिर इलेक्ट्रो लाइटिंग रिफाइनिंग यानी कि विद्युत अपघटन द्वारा शोधन, तब कहीं जाके प्योर मेटल आपको प्राप्त होता है, ठीक है। धातुओं को शुद्ध करने की आधुनिक विधियाँ कौन कौन सी हैं? बॉन आर्केल की विधि यानी कि बॉन आर्केल मेथड है, और क्षेत्र शोधन द्वारा यानी कि जॉन रिफाइनिंग। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये सब प्रोसेस आपके लिए कॉमन है, ठीक है। ओके, तो पहला वीडियो इतना ही रखेंगे और दूसरे और भी वीडियो में आपको देखो, पहले आपको ओवरव्यू दूंगा, ठीक है। आप मेटल के बारे में ओवरव्यू ले लीजिए पूरा, ठीक है। ओवरव्यू में ऐसे ही आपको जो है कुछ बुक्स वगैरह के अच्छे अच्छे पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा और आप इन्हें सुनें और रोक रोक के, वीडियो रोक रोक के आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ओवरव्यू लेने के बाद फिर मैं आपकी बुक पे आऊँगा, बुक अच्छे से समझाऊंगा, बहुत अच्छे से मेहनत करेंगे, ठीक है। Thank you.